सो फ्रेंड्स, आप लोगों ने सुना ही होगा south china sea. जी हाँ, south china sea के बारे में काफी बार आपने न्यूज में सुना होगा। आज जानने की कोशिश करेंगे कि what, what exactly is the issue of South China Sea. देखिए, ये हिस्टोरिकल इशू है, काफी पुराने टाइम से आपके न्यूज में रहता है और ये आज की बात नहीं है कि china इसके ऊपर क्लेम करता है। It is about basically very very old period कि china इसके ऊपर क्लेम करता है। तो यहाँ जानने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि what exactly South China Sea, क्या क्या प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही हैं, किस तरीके से china south china sea के ऊपर अपना क्लेम दिखा रहा है। एंड फाइनली यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे कि south china sea का जब सवाल आता है तो हम किस तरीके से इंडिया के जो इंटरेस्ट हैं वो हैम्पर होते हैं और आज इंडिया किसको किस तरीके से टैकल कर रहा है। क्योंकि south china sea सिर्फ हमारे लिए ही इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी काफी सारे ऐसे एरियाज हैं जहां पे south china sea की इक्वल इंपॉर्टेंस नजर आती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और सेशन के अंदर जानने की कोशिश करते हैं what exactly is South China Sea. तो यहाँ पे आपको वर्ड दिख रहा होगा south china sea, ठीक है। देखिए जो वर्ड है वो क्या रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि ये पर्टिकुलर वाटर बॉडी china के साउथ में है, इसलिए हमने इस पर्टिकुलर वाटर बॉडी का नाम दिया south china sea. बट इसके सराउंडिंग एरियाज की मैं बात करता हूं तो राइट here आपके china के ईस्ट में आपको देखने को मिलेगा ईस्ट china sea. और जैसे कि आप लोगों को पता है कि यहाँ पे china के अलावा Vietnam, Cambodia, Malaysia, then Kuala Lumpur, Brunei, there are multiple nation जो कि यहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं। तो राइट here मुझे पता लगता है कि south china sea जो china अकेला क्लेम करता है वो अकेला नहीं है। इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आप Kapil Bhardwaj official Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। मुझसे बात करने के लिए Kapil dot Bhardwaj twenty twenty two I three मुझसे फॉलो कर सकते हैं। चलिए, जब मैं south china sea पे आता हूं तो थोड़ा इसकी इंपॉर्टेंस के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। जब south china sea की बात आती है तो मुझे पता लगता है ये पर्टिकुलर वाटर बॉडी आपके ईस्ट china sea से कनेक्ट होती है इस पर्टिकुलर स्ट्रेट से। अगर स्ट्रेट की बात करें तो स्ट्रेट होता है एक ऐसा नैरो चैनल जो किसी दो ब्रॉड चैनल को कनेक्ट करता है। तो राइट देयर ये जो ताइवान और china के बीच का एरिया है ये कहलाएगा ताइवान स्ट्रेट, जो south china sea से ईस्ट china sea को कनेक्ट करता है सिंपली। अब यहां पे आ जाते हैं, अगर मैं बात करूं आपके इंडियन ओशन वाले पार्ट की तो डेफिनेटली south china sea इस पार्ट से आपके इंडियन ओशन से भी कनेक्ट होता है। तो यहां पे भी अगेन एक स्ट्रेट आएगी और स्ट्रेट का नाम होगा स्ट्रेट ऑफ मलक्का। तो मेरे पास दो इंपॉर्टेंट स्ट्रेट आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। वन इज ताइवान स्ट्रेट जो कि आपके साउथ china को ईस्ट china से कनेक्ट करेगी, और दूसरा आपके पास होगा मलक्का स्ट्रेट जो कि साउथ china को इंडियन ओशन से कनेक्ट करती है। इसके बाद जब आगे बढ़ते हैं तो मुझे पता लगता है इधर की तरफ जो एरिया है वो फिलिपाइन सी कहलाता है और ये स्ट्रेट जो होगी वो होगी Luzon strait, this particular strait. तो मतलब तीन स्ट्रेट आपके पास यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, वो होंगी Taiwan strait, Malacca strait and Luzon strait.
अब सवाल क्या नजर आता है, देखिए ये जो पर्टिकुलर नेशन है, china है, साउथ कोरिया है, जापान है, फिलीपाइन है, मलेशिया है, ब्रूनी है, ये जो सारे नेशन हैं, अगर इनको किसी भी टाइप से ट्रेड करना है किन कंट्रीज के साथ में, आपकी इधर वाली कंट्रीज के साथ में, तो डेफिनेटली इट इस रूट से जाना पड़ेगा। तो मैं ये कह सकता हूं कि south china sea का स्ट्रेटेजिकली काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है, चाहे वो सिर्फ इंडिया के लिए ही नहीं, वो सारे अदर नेशंस के लिए भी जो भी इस रूट से पास आउट होना चाहते हैं। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि china का कहना है ये जो south china sea है ये पर्टिकुलरली china से बिलोंग करता है। अब बिलोंग करता है मतलब china की टेरिटरी के अंदर south china sea आता है, that is 90% area of South China Sea is claimed itself by China. अब सवाल आता है कि बिना आधार के, बिना बेस के तो china क्लेम नहीं कर रहा होगा, डेफिनेटली कोई ना कोई एक्सप्लेनेशन तो china ने जरूर दी होगी कि इस बिहाफ से हम कह सकते हैं कि ये सी जो है या फिर पर्टिकुलर पार्ट जो है वो south china sea जो है वो china का पार्ट है। बस उसी एक्सप्लेनेशन को, उसी चीज को जानने की कोशिश करते हैं। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि स्पेसिफिकली इस पार्ट के अंदर क्या है। देखिए आपने दो चीजों के बारे में जरूर सुना होगा, एक होता है 11 डैश लाइन और एक होता है 9 डैश लाइन। एग्जैक्टली ये डैश लाइन क्या है पहले इसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। देखिए जैसे इंडिया के ऊपर ब्रिटिश पावर का रूल था और हम इंडिया को इंडिपेंडेंट करवा पाए 1947 में, इसी तरीके से जब china की बात आती है तो वी गेट टू नो कि china के ऊपर मल्टीपल पावर्स का रूल था, मतलब सिर्फ ब्रिटिश का नहीं, फ्रेंच भी, पोर्तुगीज भी, यूएस भी, china के अंदर काफी सारी कॉलोनीज थी। 1947 china भी अपना एक मैप बनाता है और china उसके अंदर एक क्लेम दिखाता है कि आपका ये जो south china sea वाला पार्ट है वो आपके china से ही बिलोंग करता है। और उन्होंने क्या किया, china के जो ऑफिशियल थे उन्होंने लाइनें ड्रॉ की। जैसे आप ये डैश लाइन देख रहे हो, ये डैश लाइन टोटल में नंबर में 11 थी, मतलब चाइनीज ऑफिशियल के हिसाब से 11 डैश जो ड्रॉ किए गए थे वो पर्टिकुलर टेरिटरी किससे बिलोंग करती थी, china से। अब china से बिलोंग करती थी तो इसीलिए क्योंकि वो 11 डैश थे इसलिए इसको बोला गया 11 डैश लाइन। अब सवाल आता है कि फिर ये 9 डैश लाइन क्या है। देखो 9 डैश लाइन का जब सवाल आता है तो जब वियतनाम के साथ में एक इंटरेक्शन देखने को मिला china का, जो कि ये वियतनाम के पास जो एरिया है इसको गल्फ बोलते हैं और गल्फ ऑफ टोंकिन ये एरिया है। china ने अपना क्लेम वियतनाम के इस गल्फ ऑफ टोंकिन पे छोड़ दिया, कब, 1954 में। अब सवाल आता है कि जब china ने इसके ऊपर क्लेम छोड़ा तो फिर क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है ये डैश लाइन कम हो जाएंगी। तो यहां पे देखने को मिला कि मेरा 11 डैश लाइन की जगह फिर मेरे पास क्लेम आया कि china ने जब आपके टोंकिन पे क्लेम छोड़ा तो मेरे पास बचती है dash line only 9। सो 11 डैश लाइन से आप आ गए हो 9 डैश लाइन पे, बट स्टिल ये 90% एरिया तो अभी भी कंट्रीब्यूट करती है, मतलब काफी majority area is claimed by China. अब china का क्या कहना है, बेसिकली china किस बिहाफ पे इसको क्लेम करता है, क्योंकि जब मेरे वाटर बॉडी का सवाल आता है तो आप लोगों को समझ आ रहा होगा कि there must be some international laws जो कि वाटर बॉडी को क्या करें, रन करते होंगे।
जानते हैं पहले कि इंटरनेशनल लॉज के अकॉर्डिंग कोई भी वाटर बॉडी किस तरीके से किसी पर्टिकुलर कंट्री को बिलोंग करती है या कैसे डिवीजन होता है। उसके बाद समझने की कोशिश करेंगे कि बेसिकली china यहाँ पे किस तरीके से क्लेम अपना एस्टेब्लिश कर पा रहा है। तो यहाँ पे आपको एक बॉर्डर लाइन देखने को मिल रही है। ये पर्टिकुलर पार्ट जो है वो आपका आता है एक लैंडमास और इसके बाद आपकी आती है एक वाटर बॉडी। तो वाटर बॉडी में मुझे पता लगता है कि डिफरेंट डिफरेंट जोन होते हैं, जैसे टेरिटोरियल सी होता है 12 नॉटिकल माइल्स तक, इसके बाद आपका कॉन्टिग्यूअस जोन होता है 24 नॉटिकल माइल्स तक, उसके बाद आपको नजर आता है 200 नॉटिकल माइल में जिसको बोलते हैं एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। जी हाँ, exclusive economic zone. Right here आपको एक वर्ड नजर आ रहा है इकोनॉमिक, मतलब इस पर्टिकुलर टेरिटरी के अंदर 200 नॉटिकल माइल के अंदर जो भी इकोनॉमिकल एक्टिविटी होंगी it will be claimed by this particular nation. तो फिर सवाल आता है कि सर अगर ऐसा इंटरनेशनल कन्वेंशन है तो फिर china यहाँ पे कैसे क्लेम कर सकता है, क्योंकि यहाँ पे तो नेशन अलग अलग नजर आ रहे हैं मुझे, वियतनाम मुझे नजर आता है, मुझे ब्रूनी नजर आता है, फिलिपाइन नजर आता है, आपका ताइवान नजर आता है। अगर डिफरेंट रीजन है तो उनका 200 नॉटिकल माइल्स का क्या होगा बताइए, क्या ये क्लेम नहीं बनता? डेफिनेटली क्लेम तो बनता है। अब जब क्लेम बनता है तो राइट here इन्हीं नेशन का यही सवाल है कि यहाँ पे जो क्लेम है वो china जो कर रहा है इन पर्टिकुलर नेशंस का भी वहां पे क्लेम बनता है, डेफिनेटली बनता है। बट china की आर्ग्यूमेंट कुछ अलग ही लेवल पे चलती है और वो किस लेवल की आर्ग्यूमेंट है उसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज और देख लेते हैं, एक्चुअली इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर कौन से कौन से ऐसे नेशन है जिनका क्लेम एस्टेब्लिश होता है। तो सबसे पहले ऑब्वियसली china का बॉर्डर है, तो नो डाउट china का south china sea पे कुछ क्लेम तो बनता ही है। ऐसा नहीं है कि complete South China Sea China के नाम पे होगा, बट स्टिल इंटरनेशनल लॉज के अकॉर्डिंग भी कुछ क्लेम तो china का भी बनेगा, तो डेफिनेटली china इस पे क्लेम कर सकता है। इसके अलावा china के अलावा यहां देख पा रहे हैं आप ताइवान है, तो ताइवान भी इसके ऊपर क्लेम कर सकता है। अपार्ट फ्रॉम दिस अगर मैं बात करता हूं तो फिलिपाइन जो एरिया है, फिलिपाइन वाला एरिया तो डेफिनेटली वो भी क्लेम कर सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस आपका मलेशिया है, ब्रूनी है, इंडोनेशिया है, सिंगापुर और वियतनाम, ये आपका पूरा पोर्शन देखने को मिलता है जो कि इसके ऊपर क्लेम करता है। अब जब क्लेम करता है तो फिर china इसको कैसे इंटरनेशनली एक्सप्लेन करता है, china क्या अपनी एक्सप्लेनेशन देता है कि क्यों ये south china sea सिर्फ china को बिलोंग करता है। देखिए आप यहाँ पे थोड़ा सा केयरफुली देखेंगे तो आपको दिखेगा कि यहाँ पे छोटे छोटे आइलैंड है, जैसे कि पार्शल आइलैंड है, स्पार्टे आइलैंड है। ये आइलैंड जो है वो china क्लेम करता है कि these islands are claimed by China, मतलब ये china की टेरिटरी है। अब china की टेरिटरी है तो उसके अंदर china की आर्ग्यूमेंट ये है कि हमारी जो डेंसिटी रूल किया करती थी उस टाइम पे these islands were also ruled by China, मतलब china की डायनेस्टी इनके ऊपर भी रूल करती थी। और अगर रूल करती थी तो डेफिनेट सी बात है पोस्ट इंडिपेंडेंस भी हमारे पास ये टेरिटरी रहना चाहिए। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, अब china ने क्या किया यहाँ पे, ये चीज आप देखने को मिलेगी कि china ने इस पर्टिकुलर रीजन में जो कुछ आइलैंड थे, कुछ आइलैंड ऐसे थे जो कि सिंक डाउन हो गए, सी लेवल राइज से बोले या किसी भी लेवल पे बोला जाए, लेकिन china का कहना था कि हम यहाँ पे आर्टिफिशियल आइलैंड्स जो है वो बना देते हैं। ठीक है, अब आपको सवाल आएगा, सर क्या United Nation Convention on Law of Sea वो ये भी बोलता है क्या कि आर्टिफिशियल आइलैंड अगर बनाया जाए तो फिर वो टेरिटरी ऑटोमेटिकली किसी कंट्री की हो जाएगी? और आप भी सोच सकते हैं, इतना तो सब जानते होंगे कि अगर ऐसा होता कि आर्टिफिशियल आइलैंड से हमारी टेरिटरी बढ़ पाती तो definitely India India Indian Ocean के अंदर, ऑस्ट्रेलिया भी इंडियन ओशियन और आपके पैसिफिक ओशियन में, मतलब हर एक कंट्री इस तरीके से आर्टिफिशियल आइलैंड बनाना शुरू करता है। इसलिए जो आपका United Nation Convention on Law of Sea है वो साफ साफ डिनाई करता है कि अगर आप कोई आर्टिफिशियल आइलैंड बनाते हैं तो वो आपकी टेरिटरी के अंदर इंक्लूड नहीं होगा या फिर उस मीन से आपकी टेरिटरी आगे नहीं बढ़ेगी। china का इसमें कहना है कि देखिए हम कोई आर्टिफिशियल आइलैंड नहीं बना रहे, हमारा सिंपल सा कंसर्न है कि ग्लोबल वार्मिंग से अगर कोई आइलैंड डूब गया है तो हम उसको रिनोवेट कर रहे हैं। सिंपल सा क्लेम इस तरीके से आता है। तो राइट here मुझे पता लगता है कि china के ये सारे क्लेम जो है वो नजर आते हैं और जो रेड कलर की आप लाइन आप देख पा रहे हैं तो china का कहना है कि ये सारा एरिया हमारा है। अब हुआ क्या? हुआ ये कि china के अंदर ये जो टेरिटरीज हैं वो तो ठीक है, वो क्लेम करता है, लेकिन एक न्यूज आपको देखने को मिलेगी। न्यूज क्या है? ओएनजीसी। अब ओएनजीसी का क्या काम है? ये तो एक इंडियन कंपनी है जो कि ऑयल को एक्सप्लोर करती है। मुझे देखने को मिला ONGC's presence in the South China Sea, Beijing set up oil rig. Basically ONGC की south china sea के अंदर प्रेजेंस है। अब सवाल आता है कि सर ओएनजीसी क्या कर रही है यहाँ पे? देखिए थोड़ा सा इसकी इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस के ऊपर ध्यान देते हैं। तो थोड़ा क्रोनोलॉजी देखेंगे और फिर इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस के बारे में जानेंगे कि एग्जैक्टली इशू क्या हो रहा है। 1952 का टाइम था, बीजिंग ने अपना नाइन डैश लाइन का पार्ट जो है वो इशू किया। बीजिंग ने बोला कि ठीक है नाइन डैश लाइन हम ड्रॉ कर रहे हैं। इसके बाद में 1994 जो कि United Nation Convention on Law of Sea आता है, जिसके बारे में china जो है वो बोलता है कि या तो हम मानेंगे ही नहीं, और अगर मानना भी पड़ता है तो हम आर्टिफिशियल आइलैंड बना के अपनी टेरिटरी को आगे तक बढ़ा सकते हैं। देखिए अब अगर ऐसा होगा तो आप खुद बताएं ये जो पर्टिकुलर नेशंस हैं इनके पास में क्या ऑप्शंस रहेंगे? डेफिनेटली इनके पास कोई ऑप्शन नहीं रहेगा। ये सोचेंगे कि किसी तरीके से अपना एक ग्रुपिंग किया जाए, और आपको देखने को मिलता है जो एशियन की ग्रुपिंग है वो कहीं ना कहीं china को ही काउंटर करने के लिए बनाई जाती है। तो राइट here China ASEAN से नेगोशिएट करना शुरू करता है 2002 के अंदर, बट स्टिल ये इशू जो है वो डिप्लोमेटिकली सॉल्व नहीं हो पाते। इन 2016 मुझे देखने को मिलता है एक आर्बिट्रेशन ट्राइब्यूनल बनाया जाता है जो ये क्लेम करता है कि china को ये एरिया जो है वो कम दिया जाएगा, बाकी नेशन का भी ये एरिया है। बट आप मान सकते हैं क्या china इससे सेटिस्फाई होगा? Not at all. China को इससे कोई सेटिस्फेक्शन नहीं था, इसलिए china अपना नाइन डैश लाइन के ऊपर ही काम करता है। अब बात यह आती है कि जो आपका ओएनजीसी जो है वो कहां देखने को मिलता है? वियतनाम से बात होती है, ओएनजीसी यहां पे इन्वेस्टमेंट करता है और ऑयल को एक्सप्लोर करना शुरू करता है।
अब china का सवाल ओएनजीसी से भी है, china का सवाल इंडियन गवर्नमेंट से भी है कि why you guys are here, क्योंकि ये तो हमारी सॉवरेन टेरिटरी है। लेकिन आप लोगों को तो पता ही है कि china ऐसी चीजें बहुत बार करता आया है। चाहे आप किसी भी एग्जाम्पल को उठा सकते हैं, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर पे बात करें, आप अक्साई चीन के ऊपर बात कर सकते हैं, जहां पे विदाउट एनी परमिशन china अपने विलेजेस को डेवलप करता है, china पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को डेवलप करता है, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव लेके आता है। तो आई थिंक इंडियन गवर्नमेंट को यहां इससे कोई फर्क भी नहीं पड़ता कि whatever you would like to think you can think, लेकिन हम तो यहां पे एक्सप्लोरेशन करेंगे। अब करेंगे तो सवाल आता है क्यों? क्योंकि यहां पे अगर मैं देखूंगा तो इन नेशंस का जो है आपका क्या देखने को मिलता है, 200 नॉटिकल माइल्स तक हर एक नेशन का अपना क्या होगा, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन रहेगा एंड डेफिनेटली उस एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के ऊपर आपको काम करने दिया जाएगा। तो मुझे पता लगता है कि जो आर्टिफिशियल आइलैंड्स हैं दैट आर नेग्लेक्टेड, और ये बताया जाता है कि ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन या फिर इंटरनेशनल जो कन्वेंशन है आपका, इसका टोटल वायलेशन है, means you are not going along with the international convention and that is a dangerous thing जो कि यहाँ पे south china sea में देखने को मिल जाती है। अब सवाल आता है कि सर ये जो south china sea है ये इतना इंपॉर्टेंट है क्यों? फर्स्ट ऑफ ऑल हमने देखा कि काफी सारी स्ट्रेट थी, तीन इंपॉर्टेंट स्ट्रेट है। आप फटाफट से नाम बताइए कि कौन सी कौन सी इंपॉर्टेंट स्ट्रेट मैंने अभी डिस्कस की है। उसके लिए एक अच्छे कनेक्टिंग लिंक का काम करता है। दूसरी चीज मुझे पता लगता है कि United Nation Convention on Trade का वन थर्ड यूएनसीटीएडी जो है मुझे बताता है कि ग्लोबल वन थर्ड जो शिपिंग है वो इस रूट से पास होती है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए एक तो यहाँ पे अच्छे खासे ऑयल रिसोर्सेज है, इसके अलावा एनर्जी सिक्योरिटी को इंश्योर करना, पॉपुलेशन अच्छी खासी इस एरिया के अंदर रहती है, तो डेफिनेटली मेरे पास ट्रेड प्रोस्पेक्टिव से ये रूट काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अपार्ट फ्रॉम दिस ये एक अच्छा फिशिंग ग्राउंड भी है और आपका ऑयल एंड गैस का रिजर्व भी है। इसीलिए china क्या चाहता है, अपनी एनर्जी सिक्योरिटी को बढ़ाने के लिए कंप्लीट south china sea के ऊपर क्लेम करता है। बट स्टिल क्योंकि ये इंटरनेशनल लेवल पे हम नहीं मान सकते, क्योंकि आपका United Nation Convention on Law of Sea तो ये कहता है कि इंटरनेशनली हमें अपना 200 nautical mile exclusive economic zone हर एक नेशन को देना चाहिए, जो कि इंडिया उसी को प्रमोट करता है। ओएनजीसी अभी भी वहां पे इन्वेस्टमेंट करती है, अभी भी ऑयल एक्सप्लोरेशन करता है। आप मुझे एक बात बताइए कि आप एक चीज बताइए, क्या ओएनजीसी को वहां पे एक्सप्लोरेशन नहीं करना चाहिए? क्या हमें रोक देना चाहिए या फिर हमें उसके अंदर रीजन में ज्यादा इन्वेस्टमेंट बढ़ानी चाहिए? देखो, देखने को तो ये मिलता है कि आपका इंडिया जो है, इंडियन गवर्नमेंट जो है वो क्रेडिट लाइन भी इशू करती है उन कंट्रीज को। ये क्रेडिट लाइन क्या होता है? क्रेडिट लाइन एक ऐसा लोन होता है जिसके ऊपर इंटरेस्ट बहुत कम होता है और वो उतना ही होता है जितना पैसा यूज किया जाता है। इसका क्या मतलब है सर? लेट्स से अगर किसी नेशन को 100 मिलियन का लोन दिया गया है एज ए क्रेडिट लाइन और वो नेशन सिर्फ यूज करता है 550 मिलियन, तो उस केस में क्या होगा, सिर्फ 50 मिलियन पे इंटरेस्ट लगेगा, बाकी के ऊपर इंटरेस्ट नहीं लगेगा। और सिंपल सा कारण इंडिया का ये है कि इंडिया इंटरनेशनल लॉज को फॉलो भी करता है और चाहता है कि पीसफुली हर एक रीजन के अंदर एस्टेब्लिशमेंट जो है वो हो सके, एनर्जी सिक्योरिटी को अपने इन्हांस करना इंडिया का भी अपना टारगेट है। तो डेफिनेट सी बात है कि यहाँ पे मुझे देखने को मिलेगा कि मुझे इंडिया की तरफ से I think it is going in the right way and definitely हमें उसके ऊपर फोकस करना चाहिए, राइट।
एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं बता देता हूं आपको कि आज ज्योग्राफी एज एन ऑप्शनल कि अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो LIVE Foundation Batch के अंदर this is the last day जब आप एनरोल कर सकते हैं और आप यूज करेंगे कपिल लाइव कोड तो you will be getting it at a discounted price of twelve four double nine only, ठीक है। एंड यस दोस्तों, आज सिर्फ लास्ट डेट है, थर्टी फर्स्ट अगस्त है, इसके बाद आप इस कोर्स में एनरोल नहीं कर पाएंगे। एंड सिमिलरली अगर आप अपनी फाउंडेशन को बिल्ड करना चाहते हैं which is essential for any of the examination, तो उस केस में भी आप कपिल लाइव का कोड यूज कर सकते हैं। एटीन ट्रिपल नाइन पे आपको फाउंडेशन बैच भी मिलेगा। And the thing is thirty first August, that is today only, is the last date even for registering the foundation batch as well. तो दोनों प्लेसेस पे आप कपिल लाइव का कोड यूज कर सकते हैं। And yes, today is the last date for this. Okay guys, thank you very much. Hopefully this session was helpful for you. Thanks a lot.